फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप NET J R F P G T G I C या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं सोशोलॉजी से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कृषक वर्ग की अवधारणा किसने दी है? क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, कृषक समाज नहीं पूछा गया है, कृषक वर्ग का पूछा गया है, कॉन्सेप्ट किसने दिया है। ऑप्शंस में है Robert Park, Robert Redfield, Kroeber, Wolf. तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? वुल्फ होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगर कृषक समाज की बात की जाए, पीजेंट सोसाइटी की बात की जाए, तो इसका सबसे पहले औपचारिक जो अध्ययन था, या हम कहें साथ ही व्यवस्थित अध्ययन, औपचारिक अध्ययन के साथ ही सबसे पहले या सर्वप्रथम व्यवस्थित अध्ययन कृषक समाज का किसने किया? रॉबर्ट रेडफील्ड ने किया था। ठीक है, कृषक समाज का। और इनका अध्ययन कहाँ पर था? मैक्सिको के गाँव पर अध्ययन था कृषक समाज पर। ठीक है, और इनकी जो बुक है आपके एग्जाम में पूछी जाती है, पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर है बुक का नाम। और कृषक समाज की ये पांच विशेषताएं बताते हैं और ये आपको कई बार बताई भी जा चुकी है। ये कृषक समाज की जो पांच विशेषताएं हैं वो कौन सी हैं आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, इसके अलावा कुछ अलग फैक्ट्स की बात की जाए तो कृषक समाज को रॉबर्ट रेडफील्ड क्या कहते हैं कि ये अवशिष्ट समाज है। ठीक है, क्या है? कृषक समाज अवशिष्ट समाज है। ये कहते हैं जो रूरल सोसाइटी है, ठीक है, ग्रामीण समाज है, उससे अगर हम Tribal society जनजातीय समाज को अलग कर दे तो जो भी क्षेत्र बचेगा, जो भी भूक्षेत्र बचेगा वो क्या कहलाएगा? कृषक समाज कहलाएगा। ठीक है, तो ग्रामीण समाज से जनजातीय समाज को अलग करने पर जो भी क्षेत्र बचता है वो कृषक समाज कहलाता है। ये कहना किसका है? रॉबर्ट रेडफील्ड का है। तो कृषक समाज को अवशिष्ट समाज किसने कहा है? रॉबर्ट रेडफील्ड ने। एक स्टेटमेंट आता है कि कृषक समाज को मध्यवर्ती समाज किसने कहा है? ठीक है, मध्यवर्ती समाज, तो ये क्रोबर ने कहा है। ठीक है, कृषक समाज को मध्यवर्ती समाज क्रोबर ने कहा है। अब क्यों कहा है? कहते हैं कि ऐसा भूक्षेत्र, ठीक है, जिसमें एक ओर देखे तो Tribal society है, जनजातीय समाज है, दूसरी ओर अर्बन सोसाइटी है, ठीक है, नगरीय समाज है, और इनके बीच में जो भी समाज स्थित है, जो समाज है, उसको ही वे कृषक समाज कहते हैं, जिसके लिए वे कहते हैं कि क्या है, मध्यवर्ती समाज है। जो कृषक समाज है उसको वे मध्यवर्ती समाज कहते हैं। तो एक ओर Tribal society है, बीच में कृषक समाज है और दूसरी ओर क्या है, अर्बन सोसाइटी की ये बात करते हैं क्रोबर। इसके अलावा एक और है स्टेटमेंट जो कि इम्पोर्टेंट है, कृषक समाज को आधा समाज किसने कहा है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कृषक समाज को आधा समाज कहने वाले कौन है, फोस्टर है, ठीक है। कहते हैं कि कोई भी राष्ट्र है दो भागों या दो समाजों से मिलकर के बनता है, ठीक है। ये दो समाज कौन है, एक ऐसा समाज या ऐसा भाग जो कृषि करने वाला है जिसको वे कृषक समाज कहते हैं, और दूसरा ऐसा भाग या ऐसा समाज जो कि शहरी क्षेत्रों में रहता है, रहने वाला क्या है, यह उच्च वर्ग है, शहरी क्षेत्रों में रहने वाला उच्च वर्ग है, तो उसको बताया, ठीक है। और दूसरा पहला क्या बताया, कृषि करने वाला जो समाज है उसको कृषक समाज कह रहे हैं। तो कोई भी राष्ट्र दो भागों से मिलकर के बनता है, इसीलिए उन्होंने कहा कि जो कृषि, कोई भी राष्ट्र है वो दो समाजों से मिलकर के बना है, एक जो कि कृषि करता है कृषक समाज, दूसरा शहरी क्षेत्रों में रहने वाला जो उच्च वर्ग है उसकी बात करते हैं। और इसी इन्होंने ही, फोस्टर ने ही कृषक समाज को आधा समाज कहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कृषक वर्ग का कॉन्सेप्ट था, ये किसका था, वुल्फ का था। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने उत्तर औद्योगिक समाज को औपचारिक समाज कहा है, ठीक है। उत्तर औद्योगिक समाज को औपचारिक समाज किसने कहा है, ऑप्शंस देख लीजिए, Daniel Bell, Kimball Young, F G Bailey, George Simmel. तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर औद्योगिक समाज को औपचारिक समाज कहने वाले कौन है, किम्बॉल यंग है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। उत्तर औद्योगिक समाज पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी के जो जनक है या सबसे पहले किसने बात की है वो डेनियल बेल है, ठीक है। उत्तर औद्योगिक समाज की सर्वप्रथम बात डेनियल बेल ने की। पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी के ये जनक माने जाते हैं, फादर माने जाते हैं। और इनकी डेनियल बेल की जो बुक है वो क्या है, the coming of post industrial society, the coming of post industrial society Daniel Bell की है, ठीक है। आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछी जाती है। और ये जो पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी है इसको कहते हैं कि ये एक ऐसा समाज है जिसका केंद्र बिंदु कोई धन या फिर संपत्ति पूंजी नहीं है, बल्कि उसका केंद्र बिंदु क्या होता है, ज्ञान होता है। तो जो उत्तर औद्योगिक समाज है उसका जो केंद्र बिंदु है वो क्या है, ज्ञान है। पहले क्या होता था, जो पूंजी रहा करती थी, अब पूंजी का स्थान क्या ले रहा है, ज्ञान ने ले लिया है। और यही ज्ञान शक्ति और सत्ता का मुख्य स्रोत बनता जा रहा है, ठीक है। ये जो नॉलेज है वो ही शक्ति और सत्ता का मुख्य स्रोत बनता जा रहा है। और ऐसे समाजों में, उत्तर औद्योगिक समाजों में उत्पादन व्यवस्था का जो मुख्य आधार बिंदु रहा है वो सूचना और ज्ञान है, ठीक है। वो क्या है, सूचना और ज्ञान है। ये सब बातें किससे संबंधित हैं, रॉबर्ट सॉरी डेनियल बेल से रिलेटेड है, ठीक है। यहाँ पर उत्तर औद्योगिक जो समाज है उसको जो औपचारिक समाज है वो किसने कहा हुआ है? किम्बॉल यंग ने कहा है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, संघर्षशील समाज एवं औद्योगिक समाज शब्दों का प्रचलन किसने किया है? ऑप्शंस में है Karl Marx, Durkheim, Simmel, Spencer. तो यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्पेंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। समाज का के जो प्रकार हैं वे आंतरिक एकीकरण के आधार पर बताते हैं, ठीक है। आंतरिक एकीकरण के आधार पर समाज के दो प्रकार बताते हैं। एक तो बताते हैं संघर्षशील समाज, ये भी हो सकता है संघर्षशील समाज या फिर शिकारी समाज या सैनिक समाज, ठीक। और दूसरा औद्योगिक समाज। तो दो प्रकार किसने बताए हैं? ये इस तरीके से समाज के स्पेंसर ने बताए हैं। जो औद्योगिक समाज है, ठीक है, उनकी जो सदस्यता होती है वो ऐच्छिक होती है, औपचारिक संबंध जो संबंध होते हैं वो पाए जाते हैं। और जो संघर्षशील समाज है या शिकारी या सैनिक समाज है उन समाजों में परंपराओं का महत्व होता है, ठीक है। तो यहाँ पर थर्ड का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, मानव समाज पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस में है MacIver, Kingsley Davis, Radha Kamal Mukherjee, Spencer. तो यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन का राइट आंसर किंग्सले डेविस हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वेरियन एल्विन ने भारत की जनजातीय आबादी के लिए निम्नलिखित में से किस नीति का समर्थन किया था? ऑप्शंस देख लीजिए, रोजगार एवं शिक्षा में आरक्षण, ऑप्शन बी है भूमि सुधार एवं कृषि अधिकार, ऑप्शन सी है जनजातीय जीवन शैली में राज्य का कोई हस्तक्षेप ना होना, ऑप्शन डी है राष्ट्रीय जीवन में उनका संपूर्ण एकीकरण। तो यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? जनजातीय आबादी के लिए वेरियर एल्विन ने किस नीति का समर्थन किया था? राष्ट्रीय जीवन में उनका संपूर्ण एकीकरण। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो ट्राइबल कल्चर है उसकी रक्षा के लिए इन्होंने अलग थलग नीति, जिसको आइसोलेशन पॉलिसी भी कहते हैं, उसकी उन्होंने बात की थी, ठीक है। एग्जाम में पूछा जा सकता है अलग थलग की नीति, और पूछा भी जाता है। भारतीय सॉरी जनजातीय संस्कृति की रक्षा के लिए किसने अलग थलग नीति का समर्थन किया या बात की, तो वेरियर एल्विन है, ठीक है। जिस भी एरियाज में, ठीक है, जिस भी एरिया में ट्राइबल्स रहती हैं, ठीक है, ये कहते हैं जिस भी एरिया, जिस भी क्षेत्र में जनजाति रहते हैं उनको इन्होंने नेशनल पार्क घोषित करने की बात की थी और बाहरी लोगों के प्रवेश पर रोक लगाने की भी उन्होंने बात की थी, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी है।
नेक्स्ट है, एल्विन ने भारतीय जनजातियों के संदर्भ में पृथक्करण की नीति का समर्थन इस कारण किया क्योंकि, ऑप्शंस देखिए, संपर्क से हमारी संस्कृति कमज़ोर हो जाएगी, संपर्क से वे प्रभावशाली समूह बन जाएंगे, संपर्क से आदिम संस्कृति का विघटन हुआ है, या फिर आदिम संस्कृति आधुनिक से श्रेष्ठ है। तो भारतीय जनजातियों के संदर्भ में पृथक्करण की जो नीति है उसका समर्थन किस इस कारण किया क्योंकि संपर्क से आदिम संस्कृति का क्या हुआ है, विघटन हुआ है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने रेडफील्ड की द्विध्रुवीय परंपरा सिद्धांत को अस्वीकार करके बहुपरंपरा सिद्धांत दिया था? यानी कि जो रेडफील्ड हैं उन्होंने दो तरह के ट्रेडिशन की बात की थी, दो तरह की परंपराओं की बात की थी, उसको अस्वीकार करके उन्होंने बहु परंपरा का सिद्धांत दिया है। अब कौन है, ऑप्शन देखिए, राधा कमल मुखर्जी हैं, ठीक है, ये राधा कमल मुखर्जी हैं, ठीक है, ठीक करिएगा, doctor D P Mukherjee, doctor S C Dubey, Oscar Lewis. तो यहाँ पर डॉक्टर एस सी दुबे हो जाएंगे, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, रेडफील्ड है, इन्होंने भारत में जो सामाजिक परिवर्तन है उसका अध्ययन करने के लिए परंपरा का जो कॉन्सेप्ट था उसका प्रयोग किया था और इन्होंने कहा था कि समाज में दो तरह की परंपराएं पाई जाती हैं, एक लघु परंपरा और दूसरी वृहद परंपरा। ठीक है, लेकिन एस सी दुबे क्या कहते हैं, उन्होंने इनकी उन, इनका जो कॉन्सेप्ट था कि समाज में दो तरह की परंपराएं हैं, लघु और वृहद, ठीक है, ये गलत है, इसको अस्वीकार किया और कहा कि उन, उन्होंने जो कॉन्सेप्ट दिया वो बहुल परंपरा का कॉन्सेप्ट दिया। ठीक है, और ऐसे भी पूछा जाता है बहु परंपरा की अवधारणा सबसे पहले किसने दी, तो एस सी दुबे हैं, उन्होंने दी। और ये एस सी दुबे ये भी कहते हैं कि ये कहना गलत होगा कि अ, अ, हम कहें कि समाज में, या जो रॉबर्ट रेडफील्ड कहते हैं कि समाज में मात्र दो ही परंपराएं होती हैं, जिसके लिए वे शब्द का प्रयोग करते हैं रॉबर्ट रेडफील्ड, लघु लघु परंपरा या सांस्कृतिक या पश्चिमी परंपरा कहें हम, दूसरी परंपरा महान या वृहद परंपरा है। ठीक है, तो एस सी दुबे कह रहे हैं कहना गलत है, जैसा कि रॉबर्ट रेडफील्ड कहते हैं कि दो परंपराएं, लघु और वृहद। दुबे कहते हैं वास्तविकता तो यह है कि जो भारतीय समाज है वो काफ़ी जटिल है। ठीक है, भारतीय समाज क्या है, काफ़ी जटिल है और यहाँ पर कई तरह की परंपराएं एक साथ देखने को मिलती हैं, एक साथ देखने को मिली हैं या अस्तित्व में हैं, और छह तरह के परंपराओं की ये बात करते हैं एस सी दुबे। अब कौन-कौन सी वो छह परंपराएं हैं उन्हें देख लीजिए।
पहला बताते हैं शास्त्रीय परंपराएं, ठीक है, पहला क्या है? शास्त्रीय परंपराएं। दूसरा राष्ट्रीय परंपराएं, ठीक है, पहला हो गया शास्त्रीय परंपराएं, दूसरा हो गया राष्ट्रीय परंपराएं, तीसरा क्षेत्रीय परंपराएं, ठीक है, तीसरा क्या है? क्षेत्रीय परंपराएं, चौथा स्थानीय परंपराएं, ठीक है, स्थानीय परंपराएं, पांचवा पश्चिमी परंपराएं, ठीक है, पांचवा क्या है? पश्चिमी परंपराएं, और छठा स्थानीय उपसांस्कृतिक परंपराएं, ठीक है, स्थानीय उपसांस्कृतिक परंपराएं। तो इनका ये कॉन्सेप्ट क्या हो गया? बहु परंपरा का हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्थानीयकरण की अवधारणा का प्रयोग किसने सर्वप्रथम किया? ठीक है, यहाँ पर सर्वप्रथम पूछा गया है किसने किया है। ऑप्शंस देखिए, Oscar Lewis, McKim Marriott, Maurice Opler, M N Srinivas. तो यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्थानीयकरण की जो अवधारणा है इसका प्रयोग सबसे पहले मोरिस ओपलर ने किया था, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, रॉबर्ट रेडफील्ड हैं, उन्होंने लघु और वृहद परंपरा का कॉन्सेप्ट दिया था। अब रॉबर्ट रेडफील्ड के ये जो कॉन्सेप्ट है little tradition and a great tradition, ठीक है, उससे ही प्रभावित होकर मैकेम मेरियट व एक साथ में एक और है मिल्टन सिंगर, उन्होंने स्थानीयकरण और सार्वभौमिकरण की जो कॉन्सेप्ट है वो दिया हुआ था। ठीक है, तो एग्जाम में पूछते हैं स्थानीयकरण का किसका कॉन्सेप्ट है और जो सार्वभौमिकरण की जो अवधारणा है वो किसकी है, तो ये मैकेम मेरियट और मिल्टन सिंगर की है। यहाँ पर पूछा गया है स्थानीयकरण की जो अवधारणा का प्रयोग है सबसे पहले किसने किया था, तो मोरिस ओपलर है। ठीक है, तो यहाँ पर एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, रॉबर्ट रेडफील्ड तथा मिल्टन सिंगर के विचार में प्राथमिक नगरीकरण की प्रक्रिया को किसके विकास से विशेषीकृत किया जाता है? ठीक है, रेडफील्ड सिंगर, ठीक है, जो मिल्टन सिंगर हैं उनके विचार में जो प्राथमिक नगरीकरण की जो प्रक्रिया है उसको किसके विकास से विशेषीकृत किया जाता है? ऑप्शंस में है लोक परंपरा, अभिजात परंपरा, वृहद परंपरा और लघु परंपरा। तो यहाँ पर नाइन्थ का राइट आंसर क्या होगा, लघु परंपरा होगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लघु परंपरा क्या होती है? अलिखित होती है, कम व्यवस्थित होती है, स्थानीय स्तर पर देखने को मिलती है, अशास्त्रीय होती है लघु परंपरा, यानी कि शास्त्रों में इसका वर्णन जिक्र नहीं होता है उन परंपराओं का। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट है छोर का एक गांव, ये जो पुस्तक है इसके लेखक कौन है? ऑप्शंस में है M N Srinivas, G S Ghurye, Lew Dumont, D N Majumdar. तो छोर का एक गांव ये जो बुक है डी एन मजूमदार की है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कानून सामाजिक नियंत्रण का सबसे अधिक विशेषीकृत और अत्यधिक स्पष्ट इंजन है, जिसको स्वयं समाज क्रियाशील बनाता है। अब ये कहना किसका है? ऑप्शंस देखिए, P Ginsburg, M N Srinivas, E A Ross, R K Merton. तो यहाँ पर इलेवेंथ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ई ए रॉस हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सोशल कंट्रोल इनकी बुक है। सबसे पहले सामाजिक नियंत्रण का व्यवस्थित अध्ययन किसने किया था? सोशल कंट्रोल पर ई ए रॉस ने ही किया था। तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट है, सन 1931 ईस्वी से पहले सरकारी तौर पर अस्पृश्य जातियों को क्या कहा जाता था? ये क्वेश्चन गलत है, ठीक है। नेक्स्ट है, किसके अनुसार कानून के दृष्टिकोण से अपराध किसी देश के कानून के विरुद्ध कार्रवाई है? ठीक है, कानून के दृष्टिकोण से अपराध किसी देश के कानून के विरुद्ध कार्रवाई है, ये किसका कहना है? ऑप्शंस में है Maurer, Sutherland, Gillin and Gillin, Cohen. तो यहाँ पर थर्टीन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा, गिलिन एंड गिलिन। ठीक है, गिलिन एंड गिलिन हो जाएगा। सेठना का भी एक इंपॉर्टेंट है स्टेटमेंट, वो क्या कहते हैं कि अपराध ऐसा कार्य है या त्रुटि है जिसके लिए कानून क्या करता है, दंड देता है। तो अपराध ऐसा कार्य या त्रुटि है जिसके लिए कानून दंड देता है, ये कहना सेठना का है। ठीक है, लैंडिस एंड लैंडिस का क्या कहना है कि अपराध वह कार्य है जिसे राज्य ने सामूहिक कल्याण के लिए हानिकारक बताया है और जिसके लिए दंड देने की जो शक्ति है या पावर है वो स्टेट के पास है, राज्य के पास है। तो ये कहना किसका है, लैंडिस एंड लैंडिस का है। और यहाँ पर कानून के दृष्टिकोण से देखें तो अपराध किसी भी देश के कानून के विरुद्ध जो भी कार्रवाई या गतिविधियाँ होती हैं उनको हम क्या कहेंगे, अपराध की श्रेणी में रखेंगे। ये कहना गिलिन एंड गिलिन का है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, किसने विचलन और अपराध का सबसे बड़ा और एकमात्र कारण मंद बुद्धिमत्ता को माना है? अपराध का सबसे बड़ा और एकमात्र कारण अपराध और प्लस विचलन का। ऑप्शंस देखिए, टॉफ्ट है, एडलर है, हेनरी गोडार्ड है, एल्बर्ट कोहेन है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, हेनरी गोडार्ड। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। टॉफ्ट ने क्राइम के लिए, अपराध के लिए संस्कृति को जिम्मेदार बताया था। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, पूछा जा सकता है कि अपराध के लिए संस्कृति को कारण किसने बताया है, तो वो टॉफ्ट है। ठीक है, और एक है वॉन्टर रेकलस। ठीक है, वॉन्टर रेकलस है जिन्होंने अपराध का कारण व्यक्ति की आत्मधारणा बताया है। ठीक है, क्या बताया है, व्यक्ति की आत्मधारणा बताया है, वॉन्टन रेकलस ने बताया है।
और ये जो आत्मधारणा है व्यक्ति की दो तरह की होती है। एक अनुकूल आत्मधारणा होती है जो कि व्यक्ति को विधि पालन या कानून पालन की ओर लेके जाती है। एक होती है प्रतिकूल आत्मधारणा जो कि व्यक्ति को आपराधिक गतिविधियों की ओर लेके जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर विचलन और अपराध का जो सबसे बड़ा और एकमात्र कारण मंद बुद्धिमत्ता को माना है वो किसने माना है? हेनरी गोडार्ड ने माना है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी के जो लेखक हैं वो कौन हैं? ठीक है, स्ट्रीट कॉर्नर सोसाइटी आपके नेट के एग्जाम में काफ़ी बार पूछी जा चुकी है। William F Whyte, option B यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है संदर्भ समूह व्यवहार का मूल कारण सर्वोत्तम लोगों की नकल करना है जिसका आधार कल्पना होती है। ऑप्शन देखिए T Newcomb, Otto Kleinberg, Sherif Hyman. तो संदर्भ समूह व्यवहार का जो कारण है वह सर्वोत्तम लोगों की नकल करना है और इनका आधार क्या है? कल्पना है। ये कहना ऑटो क्लाइनबर्ग का है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और ये कहते हैं कि जो संदर्भ समूह है वह काल्पनिक भी हो सकता है। ठीक है, और इसके साथ साथ काल्पनिक के साथ साथ ये कहते हैं कि संदर्भ समूह व्यवहार नकारात्मक भी हो सकता है। और रेफरेंस ग्रुप के टाइप क्या बताते हैं? दो बताते हैं संदर्भ समूह के। एक काल्पनिक संदर्भ समूह जिसमें व्यक्ति कल्पना करके व्यवहार करता है और ऐसे संदर्भ समूह के बारे में व्यक्ति को कोई सटीक जानकारी नहीं होती है। दूसरा क्या बताते हैं ऑटो क्लाइनबर्ग संदर्भ समूह कौन सा है? वास्तविक संदर्भ समूह। इसमें व्यक्ति को सही जानकारी है संदर्भ समूह के बारे में और व्यक्ति जो संदर्भ समूह है उसको अपना आदर्श मान करके अपने व्यवहारों में क्या लाता है? परिवर्तन लाता है। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी है ऑटो क्लाइनबर्ग। नेक्स्ट है किसने परिभाषित किया है कि कोई भी समूह इस कारण बनता है कि कोई स्वार्थ उसके सदस्यों को परस्पर संयुक्त रखता है। अभी कहना किसका है? ऑप्शन देखिए Edward Sapir, M Ginsberg, MacIver, Max Weber. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? एडवर्ड सापिर। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है सामाजिक आदर्श नियमों का सामुदायिक प्रतिमान तथा संघात्मक प्रतिमान में वर्गीकरण किसने किया है? ऑप्शंस में है Kingsley Davis, Robert Bierstedt, Dawson, Woods. तो यहाँ पर एटीन्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सामाजिक आदर्श नियमों का सामुदायिक प्रतिमान तथा संघात्मक प्रतिमान में जो क्लासिफिकेशन किया है वो किसने किया है? रॉबर्ट बियरस्टेट ने किया है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है।
नेक्स्ट है, किस अवधारणा में एम एन श्रीनिवास ने जाति में गतिशीलता को सामाजिक एवं सांस्कृतिक परिवर्तन की प्रक्रिया की तरह समझाया है? ठीक, अब कॉन्सेप्ट सीख लीजिए, संस्कृतिकरण, पाश्चात्यकरण, आधुनिकीकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर संस्कृतिकरण है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। जितने भी चैनल पर नए लोग जुड़े हुए हैं, संस्कृतिकरण का कॉन्सेप्ट क्या है तो आपको प्लेलिस्ट में फोल्डर मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने संस्कृति ग्रहण, पारस्परिक संस्कृति ग्रहण तथा पर संस्कृति ग्रहण में भेद किया है? ऑप्शंस हैं विस्लर, क्रोबर, लिंटन, हर्शकोविट्स। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? लिंटन हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, डैश को अम्बा विलास के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन देखिए, सांची स्तूप, लेह मह-, लेह महल, मैसूर महल या फिर हवा महल। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैसूर महल को अम्बा विलास के नाम से भी जाना जाता है और ये है कहाँ पर? कर्नाटक में है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत के साथ व्यापार संबंध स्थापित किए थे? ऑप्शंस हैं डच, फ्रांसीसी, इंग्लिश, ठीक है, और पुर्तगाली। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुर्तगाली, ठीक है। नेक्स्ट है, संसद में सरकारी विधेयक का अर्थ क्या है? ऑप्शन देखिए, सत्तारूढ़ पार्टी के सदस्य द्वारा प्रस्तुत विधेयक, सरकार द्वारा अनुमोदित विधेयक, प्रधानमंत्री द्वारा प्रस्तुत विधेयक या फिर संसद के दोनों ही सदनों में से किसी भी मंत्री द्वारा प्रस्तुत विधेयक। तो हम सरकारी विधेयक किसको कहेंगे? संसद के दोनों ही सदनों, जो लोकसभा या राज्यसभा है, उनमें दोनों ही सदनों में से किसी भी मंत्री द्वारा जो विधेयक प्रस्तुत किया जाता है उसको हम सरकारी विधेयक कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो ये जो संसद में दो जो पेश होने वाले जो विधेयक होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक कहलाता है सरकारी विधेयक जो कि सरकारी मंत्री द्वारा पेश किया जाता है, प्रस्तावित किया जाता है। दूसरा होता है गैर सरकारी विधेयक जो कि अन्य सदस्यों के द्वारा पेश किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित जोड़ों पर विचार करना है। ठीक है, देख लीजिए, जवाहरलाल नेहरू पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक, महात्मा गांधी भारत छोड़ो आंदोलन, मदन मोहन मालवीय बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक। ऑप्शन जो फोर्थ है वो केशव चंद्र सेन ब्रह्म समाज के नेता। तो यहाँ पर सही बताना है।
तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा। सेकंड यानी कि जो महात्मा गांधी है, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, इनसे जुड़ा हुआ है। और मदन मोहन मालवीय बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं। और चौथा क्या हो जाएगा? केशव चंद्र सेन ब्रह्म समाज के नेता, ठीक है, ये बाद में केशव चंद्र सेन इनसे जुड़ गए थे, ठीक है। पूना सार्वजनिक सभा के जो स्थापना है अगर देखें किसने की थी, दो अप्रैल अठारह सौ सत्तर में महादेव गोविंद रानाडे ने की थी, ठीक है। महादेव गोविंद रानाडे ने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना की थी। और ब्रह्म समाज की स्थापना की बात की जाए तो राजा राम मोहन राय ने की थी 1828 में, और बाद में इससे केशव चंद्र सेन भी जुड़ गए थे, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वार्षिक बजट प्रस्तुत किया जाता है? अनुच्छेद 110, अनुच्छेद 112, अनुच्छेद 115 या फिर अनुच्छेद 118। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद आर्टिकल क्या हो जाएगा, कौन सा? 112 हो जाएगा। संविधान में बजट का वर्णन कहीं पर भी नहीं है, ठीक है। संविधान में बजट का जो वर्णन है, बजट की बात कहीं पर भी नहीं की है। आर्टिकल 112 में क्या कहा गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण, ठीक है, किस शब्द का प्रयोग किया गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रयोग किया गया है। इसमें भारत में वार्षिक वित्तीय विवरण जो होता है वो राष्ट्रपति की ओर से वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आर्टिकल क्या हो जाएगा? 112 हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, पराक्रम दिवस निम्न में से किस महत्वपूर्ण व्यक्ति के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है? ऑप्शंस में है एपीजे अब्दुल कलाम, सुभाष चंद्र बोस, अटल बिहारी वाजपेयी, इंदिरा गांधी। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। अब इनका कब हुआ था जन्म, इनका जन्म दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी, ठीक है, तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाए जाने की घोषणा की थी। किसके द्वारा? केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के द्वारा, ठीक है। केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के द्वारा नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस जो कि 23 जनवरी है उसको पराक्रम पराक्रम दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की की गई थी, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, कठोर व्यायाम की अवधि में निम्नलिखित में से किसका उत्पादन पेशियों में चयापचय उप उत्पाद के रूप में होता है? ग्लाइकोजन, प्रोटीन, वसा, लैक्टिक एसिड। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? लैक्टिक अम्ल या लैक्टिक एसिड हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जब ये हो जाता है तो क्या होता है? मांसपेशियों में दर्द होता है, ठीक है। जब ये पाया जाता है तो मांसपेशियों में दर्द होने लगता है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, श्रमेव जयते कार्यक्रम निम्नलिखित में से किसके नाम से जुड़ा हुआ है? वीवी गिरी, वीर सावरकर, लाल बहादुर शास्त्री या फिर पंडित दीनदयाल उपाध्याय। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? पंडित दीनदयाल उपाध्याय के नाम से जुड़ा हुआ है श्रम श्रमेव जयते जो कार्यक्रम है वो। ठीक, अब जो ये कार्यक्रम है वो श्रम व रोजगार मंत्रालय भारत सरकार द्वारा चलाया गया था। ठीक है, ये कार्यक्रम श्रम व रोजगार मंत्रालय द्वारा चलाया गया था और इसकी शुरुआत कब हुई थी? 2014 में हुई थी, पीएम के द्वारा हुई की गई थी। और पीएम ने क्या कहा था कि राष्ट्र के विकास में श्रमेव जयते की उतनी ही भूमिका है जितनी की सत्यमेव जयते की है। ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष नामित किया गया है? पंद्रहवां वित्त आयोग का जो अध्यक्ष है वो कौन है? ऑप्शंस पे देखिए, एन के सिंह, शशिकांत दास, अशोक लवासा या फिर रतन वातल। तो यहाँ पर एन के सिंह है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जो वित्त आयोग है, ठीक है, किस आर्टिकल में है? 280, ठीक है, 280 ए के अंतर्गत ही जो है वित्त आयोग का के गठन की बात की गई है और ये राष्ट्रपति की स्वीकृति से वित्त आयोग के गठन की घोषणा की गई थी और पंद्रहवें वित्त आयोग की, ठीक है, और इनका कार्यकाल अगर देखें तो 2021 से 2026 तक के है। और ये जो एन के सिंह हैं ये भारत सरकार के पूर्व सचिव भी हैं और साथ ही ये राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में पहला तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र निम्नलिखित में से किस बांध पर बना है? माता टीला बांध, राजघाट बांध, धनरौल बांध या फिर रिहंद बांध। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हो जाएगा, रिहंद बांध। ये कहाँ है? सोनभद्र में है और इसकी क्षमता कितनी है रिहंद बांध की? 150 मेगावाट की क्षमता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.